Hi and welcome to the deep learning course from scratch. My name is Fahad Hussain. Uh, previous session के अंदर यानी अपने फर्स्ट वीडियो के सेशन के अंदर हमने डिस्कस किया कि एक्चुअली deep learning क्या है और साथ ही साथ हमने deep learning के सिलेबस को भी डिस्कस किया कि इस कंप्लीट पूरे कोर्स के अंदर हम क्या क्या चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। तो इस सेशन के अंदर हमारा फोकस इस चीज़ पर है कि एक्चुअली जिस तरह से मशीन लर्निंग के तीन डिफरेंट पार्ट्स थे, इसी तरह से deep learning, क्योंकि मशीन लर्निंग का ही सब पार्ट है, यही वजह है कि इसके अंदर जो एग्जिस्टिंग मॉडल हैं वो भी फर्दर तीन पार्ट में डिवाइड हुए हैं, यानी supervised, unsupervised and reinforcement. Briefly अगर मैं सुपरवाइज की बात करूं तो ऐसा डेटा सेट जहां पर आपका डेटा सेट क्या होता है, लेबल्ड फॉर्म पर होता है, हम उसे सुपरवाइज्ड, अनलेबल्ड डेटा हमारा अनसुपरवाइज्ड लर्निंग के अंदर आता है। और रीइंफोर्समेंट लर्निंग वो स्ट्रैटेजी है या वो टेक्निक है जब हम अपने मशीन को पेनल्टी के बेस पर ट्रेन कर रहे होते हैं, यानी हमने कोई पेनल्टी दी हुई होती है, पनिशमेंट दी हुई होती है जिसके बेस पर हम उसे ट्रेन कर रहे होते हैं। तो हमारा फर्स्ट मॉडल है आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क, जिसको हम शॉर्टली ए डबल एन यानी ए एन एन भी कहते हैं। इसके अंदर क्योंकि ये सुपरवाइज लर्निंग है, सुपरवाइज लर्निंग के अंदर हमारे पास जो बेसिकली दो बेसिक कॉन्सेप्ट हैं, रिग्रेशन और क्लासिफिकेशन, इन्हीं दोनों चीज़ों को आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क यानी ए एन एन के जरिए से सॉल्व किया जाता है। अगर आप रिग्रेशन और क्लासिफिकेशन के हवाले से नहीं जानते हैं तो मैं पहले ये सजेस्ट करूंगा कि आप मेरे यूट्यूब चैनल पर जाने के बाद वहां पर मौजूद मेरे मशीन लर्निंग के Complete कोर्स को पढ़ें ताकि आप बहुत बेहतर तरीके से आगे फॉरवर्ड मूव हो सकें। Okay, so what is neurons? हम जानते हैं कि हमारे दिमाग में कुदरती तौर पे कुदरत ने एक ऐसी मेमोरी को कंज्यूम किया हुआ है या स्टोर किया हुआ है जिसके ज़रिए से हम अपने पास्ट की चीज़ों को ईज़िली स्टोर कर सकते हैं। ये दिमाग बिलियंस ऑफ न्यूरॉन्स के साथ एक ब्लैक बॉक्स के अंदर कैद है और ये तमाम न्यूरॉन्स आपस में इंटरकनेक्टेड हैं। अगर आप इस इमेज पे देखें तो एक स्मॉल पार्ट को जूम करके दिखाया जा रहा है, जो फिजिकली हमारा रेड एरिया है वो न्यूरॉन्स हैं और वो न्यूरॉन्स से जितने भी उसके पार्ट्स निकल रहे हैं, ये साइनेप्सिस, वो सिग्नल्स को रिसीव कर रहे हैं जो दूसरे न्यूरॉन्स से जाकर इंटरकनेक्टेड है। तो ये न्यूरॉन्स आपस में कनेक्शन के बाद अपने सिग्नल्स को क्या कर रहे होते हैं, पास कर रहे होते हैं और पास करने के बिहाफ पर आप फाइनली एक डिसीजन लेते हैं। आसान लफ्ज़ों में अगर मैं डिसीजन की बात करूं तो ये लर्निंग फेज हमारा सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है न्यूरल के रिस्पेक्ट से, कि जब फर्स्ट टाइम किसी चीज़ को देखते हैं और कोई शख्स या आप खुद एजम्पशन कर कर उसे बताते हैं या सोचते हैं कि ये फॉर एग्जांपल एक मोबाइल है, तो नेक्स्ट टाइम जब आपको मैं वही ऑब्जेक्ट दिखाता हूं तो आप बड़े आसानी के साथ समझ जाते हैं कि जो चीज़ आपको दिखाई जा रही है वो मोबाइल है, क्योंकि आपने फर्स्ट टाइम अपने ट्रेनिंग स्टेज पर अपने न्यूरॉन्स को उस ऑब्जेक्ट से रिलेटेड ट्रेन कर लिया है। डीपली देखेंगे इसको, इस ऑब्जेक्ट में, इस इमेज के अंदर आपको एक न्यूरॉन्स की इंडिविजुअल बायोलॉजिकल इमेज दिखाई जा रही है जो कि तीन फर्दर पार्ट में डिवाइड हुए हैं। सबसे पहला पार्ट लेफ्ट साइड पे हमारे पास डेंड्राइट्स का है। डेंड्राइट्स एक वो पार्ट है जो दूसरे न्यूरॉन्स से सिग्नल्स को रिसीव करता है, तो मैं ऐसे कह सकता हूं कि डेंड्राइट्स यहाँ पर रिसीवर का काम दे रहा है, जबकि एक्सॉन यहाँ पर ट्रांसमीटर का काम दे रहा है, यानी अपने सिग्नल्स को दूसरे न्यूरॉन्स से जाकर इंटरचेंज कर रहा है या कनेक्ट कर रहा है।
मज़ीद आसान लफ्ज़ों में अगर हम प्रैक्टिकली लाइफ में बात करें तो अगर हमारे दिमाग के अंदर एक न्यूरॉन्स है तो हम ये कह सकते हैं कि अगर जिस तरह से एक एंट है यानी चींटी है, तो फिजिकली एक चींटी बहुत इनफ काम नहीं कर सकती, लेकिन जब एक से ज़्यादा चींटियाँ यानी उनकी पूरी होल कॉलोनी मिलकर काम करती है तो हम देखते हैं कि वो बड़े आसानी के साथ किसी ऑब्जेक्ट को मूव कर सकते हैं, ठीक है, जो नॉर्मली उनका प्रे है या फिर उनका फूड है। तो मैं कह सकता हूँ कि जब बहुत सारी कॉलोनी मिलकर ये काम करती है तो वो अपने टास्क को अचीव कर लेती है। यही वजह है कि कुदरती तौर पर हमारे दिमाग पे बिलियंस ऑफ न्यूरॉन मौजूद हैं। यही वजह है कि वो आपस में कनेक्टेड होने के साथ बहुत बेहतर तरीके से अपनी जॉब परफॉर्म कर सकती है। तो यहाँ पर तो हमने ये देख लिया कि एक्चुअली न्यूरल या न्यूरॉन्स क्या चीज़ है और किस तरह से कुदरती तौर पर वो दिमाग पर हमारे काम करती है। अब बारी आती है perceptron की। तो perceptron से मुराद यहाँ पर यह है कि अगर हम अपने कंप्यूटेशनल मशीन के अंदर न्यूरल नेटवर्क को इम्प्लीमेंट करें तो perceptron वो हमारा सबसे इनिशियल अल्गोरिथम है सुपरवाइज लर्निंग का, जो एक बाइनरी क्लासिफिकेशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आसान लफ्ज़ों में समझते हैं, अज्यूम करते हैं कि ये वो सर्कल है जो हमारा एक सिंगल न्यूरॉन्स है। इस सिंगल न्यूरॉन्स को हम मल्टीपल डायमेंशन से इनपुट देते हैं। ये मल्टीपल डायमेंशनल रियल लाइफ में आपके सेंसेस हो सकते हैं, ठीक है। तो मैंने कह दिया ये हमारा वन सेंस है, ये टू सेंस है और ये थ्री सेंस है। एज we know के ह्यूमन बॉडी में या ह्यूमन में पांच सेंसेस मौजूद हैं जिसके ज़रिए से वो फिजिकली किसी भी चीज़ को सेंस करता है। सेंस करने के बाद न्यूरॉन्स पर वो सिग्नल्स जाते हैं और न्यूरॉन्स एक डिसीजन लेता है और इस डिसीजन के बेस पर वो कोई चीज़ प्रेडिक्ट करके हमें बताता है। और इन टर्म ऑफ प्रेडिक्शन क्या होती है, ज़ीरो या फिर वन में। जैसे मैंने स्टार्टिंग में जिक्र किया कि बाइनरी क्लासिफिकेशन है, उसके बेस पर ये हमें कोई ना कोई ऑब्जेक्ट या फिर कोई ना कोई आउटपुट देगा। जिस तरह मैंने मोबाइल की बात की, वन का मतलब मोबाइल है और ज़ीरो का मतलब ये ऑब्जेक्ट मोबाइल नहीं है। तो जो सिग्नल्स यहाँ से इनपुट जनरेट कर रहा है, जैसे मैंने रियल लाइफ में बात की सेंसेस, तो ये मल्टीपल हो सकते हैं रियल लाइफ में, ठीक है, क्योंकि हमने रियल लाइफ की बात की है तो ये मल्टीपल हो सकते हैं। और अगर हम सेंसेस की बात करें तो पाँच से ज़्यादा नहीं हो सकते हैं, क्योंकि मैंने समझाने के रिस्पेक्ट से बताया। अब जब हर सेंसेस अपनी वैल्यू को, अपनी इनपुट को ट्रांसफर करता है तो उसका एक इंडिविजुअल वेट होता है जिसको हम डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। ये तमाम वेट्स एट लास्ट इस न्यूरॉन्स पे जाकर ऐड हो जाते हैं। ऐड होने के बाद हमें यहां पर, यानी ये हमारा सेकंड स्टेज हो गया जहां पर हम अपने न्यूरॉन्स के सिग्नल्स को क्या कर रहे होते हैं, ऐड कर रहे होते हैं। और ऐड करने के बाद हमारे पास थर्ड स्टेप ये होता है कि हम किस बेस पर डिसीजन लें वेट की वैल्यू को, कि हमें इस बेस पर ये डिसीजन लेना है, यानी हमारे पास क्या एक्टिवेशन फंक्शन होंगे। एक्टिवेशन फंक्शन के हवाले से हम आगे नेक्स्ट सेशन पे बात करेंगे। मैं ब्रीफली यहाँ पर सिर्फ ये बता देता हूँ कि एक्टिवेशन फंक्शन यहाँ पर ऐसा किरदार अदा करेगा जो वेट के बेस पर डिसीजन लेगा कि इसे जीरो की तरफ मूव होना है या फिर वन की तरफ मूव होना है। तो जो कॉन्सेप्ट यहाँ पर हमने स्नैप पे एक इंडिविजुअल न्यूरॉन्स के रिस्पेक्ट से बनाया है, ये जो कि इसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ये होल आइडिया हमें इस बात को इंडिकेट करवाता है कि ये कॉन्सेप्ट हमारा perceptron का कहलाता है, जिसमें हमारे पास एक सिंगल न्यूरल न्यूरॉन्स मौजूद होते हैं। इमेज को और भी बेहतर तरीके से समझने के लिए नेक्स्ट पेज पर मैंने इसको ग्राफिकली बहुत बेहतर तरीके से प्लॉट करके दिखाया हुआ है और आप देख सकते हैं कि जो हमारे पास लेफ्ट साइड है ये हमारा वो इनपुट पार्ट है जिस पे जिसके ज़रिए से आप अपने न्यूरॉन्स को ट्रेन करेंगे। ठीक है, आ, आसान लफ्ज़ों में मैं कह सकता हूँ कि जो इनपुट पार्ट है रियल लाइफ में वो हमारे इंडिपेंडेंट वेरिएबल है। इंडिपेंडेंट वेरिएबल से मुराद क्या हो सकते हैं? फॉर एग्जांपल, आप आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क को इन फ्यूचर किसी बैंक के डेटा सेट के लिए ट्रेन कर रहे हैं कि कौन कौन से इंडिपेंडेंट वेरिएबल है जिसके बिहाफ पर मैं ये प्रेडिक्ट कर सकूँ कि इन इन पैरामीटर्स के बिहाफ पर ये एम्प्लॉय या ये कस्टमर हमारा बैंक में एग्जिस्ट करेगा, और अगर पैरामीटर्स ये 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 होंगे तो ये एम्प्लॉय इन फ्यूचर हमारे बैंक में एग्जिस्ट नहीं कर सकता, सर्वाइव नहीं कर सकता, बैंक लीव कर सकता है। तो इन इंडिपेंडेंट डेटा सेट को हम सबसे पहले नॉर्मलाइज या स्टैंडर्डाइज करते हैं, यानी इनकी वैल्यूज़ को नॉर्मलाइज करने का मतलब ये है कि अगर ये अन, आ, ऐसे फॉर्म पर मौजूद है, रॉ फॉर्म पे मौजूद है, तो हमें इसको नॉर्मलाइज करने की ज़रूरत होती है। इन फ्यूचर हम इन दोनों चीज़ों पर बात करेंगे ये क्या चीज़ है। उसके बाद आप देख रहे हैं कि सिनेप्सिस यानी वो सिग्नल्स हैं जिस तरह से रियल लाइफ इमेज पर, I mean जो प्रीवियस स्लाइड पर हमने न्यूरॉन्स की इमेज देखी थी, जो डेंड्राइट्स थे जो रिसीवर कर रहे थे, तो इसी तरह से ये यहाँ पर रिसीवर न्यूरॉन्स के हैं जिसमें हम डिफरेंट वेट इसको प्रोवाइड करते हैं। इस वेट की वैल्यू नॉर्मली ज़ीरो से वन के दरमियान होती है, ठीक है, ज़ीरो टू वन के दरमियान होगी, और ये वेट्स एक इंडिविजुअल वेट लेकर न्यूरॉन्स में जाएंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं कि इस स्टेप में पर उन तमाम वैल्यूज़ को ऐड किया गया, ठीक है। ऐड करने के बाद हम एक्टिवेशन फंक्शन इस पे प्रोवाइड करते हैं और एक्टिवेशन फंक्शन प्रोवाइड करने के बाद हमारा y जो है यहाँ पर एक इंडिविजुअल वैल्यू प्रेडिक्ट करके देगा, ऑल्दो वो ज़ीरो हो या फिर वन हो, जो हमने प्रीवियस स्लाइड पे भी देख लिया। तो ये एक बेसिक डेफिनेशन थी हमारे perceptron की या आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क की, जिसमें हमने सिर्फ सिम सिंपल एक इंडिविजुअल न्यूरॉन्स की रिस्पेक्ट से वर्किंग देखी कि actually artificial neural network at initial stage किस तरह से काम करता है। नेक्स्ट सेशन पे जाएंगे तो हम आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क के अंदर कॉन्सेप्ट देखेंगे एक्टिवेशन फंक्शन का, और साथ ही साथ देखेंगे कि क्या perceptron के अलावा भी हमारे पास कुछ डिफरेंट कॉन्सेप्ट है Artificial Intelligence का। ब्रीफली बात करूं तो क्या हम न्यूरॉन्स को इम्प्रूव कर सकते हैं, यानी वन के अलावा मैं इससे ज़्यादा कर सकता हूँ। फिर इसी तरह क्या हम एक लेयर से ज़्यादा डिफरेंट लेयर बना सकते हैं, एंड सेपरेटली फिर हम फॉरवर्ड और फीड फॉरवर्ड के कॉन्सेप्ट को भी जिक्र करेंगे कि एक्चुअली वो आ, क्या चीज़ें हैं जो आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क में इस्तेमाल हो रही होती हैं। तो इस सेशन के अंदर हमने जिस इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को समझा, सबसे पहले हमने ये जाना कि एक्चुअली न्यूरॉन्स हमारे दिमाग में किस तरह से मौजूद हैं और वो कैसे काम करते हैं। फिर हमने एक इंपॉर्टेंट perceptron की एग्जांपल को डिस्कस किया यहाँ पर कि वो इंडिविजुअली किस तरह से ट्रेन होने के बाद वैल्यू प्रेडिक्ट करती है। फिर हमने उसके डिफरेंट पार्ट को यहाँ पर डिस्कस किया कि उनके वेट्स क्या हो सकते हैं, कितनी वैल्यूज़ के दरमियान होंगे। समेशन से मुराद है इनकी वेट की वैल्यू को सम करना। एक्टिवेशन फंक्शन यहाँ पर हमारे डिसीजन लेने के लिए इस्तेमाल होता है कि क्या वेट की वैल्यू होगी तो ज़ीरो प्रोडक्ट प्रेडिक्ट किया जाएगा या फिर वन किया जाएगा। तो इस वीडियो सेशन पे इतना ही। अगर आपने मेरे वीडियो को फर्स्ट टाइम देखा है तो मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.